नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel A to Z mobile repairing में। आज हम आपको बताने वाले हैं Realme 3, 3i या फिर mtk का realme का कोई भी मॉडल हो, उस सेट में अगर आपका डाउनलोड इनकम्प्लीट का मैसेज आ रहा है, अगर आपने यूएसबी के थ्रू वाया यूएसबी ऑफलाइन फ्लैशिंग करी हुई है और उसके बावजूद भी आपका जो फ़ोन है पूरी तरह से ऑन नहीं हो पा रहा है और इनकम्प्लीट डाउनलोड का मैसेज शो कर रहा है, इनकम्प्लीट डाउनलोड का मैसेज एरर आ रहा है, तो आप उसे कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे या फिर किस तरह से आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। देखिए यहाँ पे नीचे बॉटम में थोड़ा सा आपको एरर का मैसेज आ रहा है, ये देखिए। तो कुछ इस तरह की समस्या इस सेट पे आती है और ये सेट मेरे पास डेड में आया हुआ था दोस्तों। मैंने इसे डेड बूट रिपेयर किया हुआ है और डेड रिपेयर करने के बाद इसे फ्लैश किया और फ्लैश में जो है कुछ ये एरर्स आ रहे हैं क्योंकि कहीं पर ये पहले से फ्लैश हुआ है, जिसकी वजह से कुछ इसके अंदर की जो फाइल्स हैं वो मिस हो गई थी और क्रैक हो गई थी, जिसकी वजह से ये जो मैसेज आ रहा है। क्योंकि मैंने इसका सिक्योरिटी बैकअप भी लिया हुआ था, उसके बावजूद भी इसमें जो है सिक्योरिटी बैकअप को राइट करने के बाद भी ये समस्या हमारे सामने आई। तो इस समस्या को हम कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, प्रॉपर तरीके से हमने सिक्योरिटी बैकअप भी लिया था, फिर भी ये समस्या हमारे सामने आई। तो अगर आपके सामने भी ये समस्या आ रही है और उसके बावजूद भी आप फ्लैश कर दे रहे हैं फिर भी समस्या सॉल्व नहीं हो रही, तो आपको यूएफआई एंड्रॉयड टूल के थ्रू कैसे इसे जो है रिपेयर करना है, कैसे सॉल्व करना है, कैसे फिक्स करना है, यही हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आपका यूएफआई का एंड्रॉयड टूल ओपन कर लेना है और इसी के थ्रू आप इसे फुल फ्लैशिंग भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने ओपन कर लिया है एंड्रॉयड टूल और आपको mtk पे सेलेक्ट करना है क्योंकि हमारा mtk फ़ोन है ये, तो mtk CPU पे सेलेक्ट करना है यहाँ पे। और mtk के बाद आपको जो है सेलेक्ट करने के बाद आपको ब्रांड सेलेक्ट करना होगा। आपका जो है mtk में कौन सी कंपनी का ब्रांड है, ओप्पो है, realme है या एमआई है, जो भी है, आपका किसी भी मॉडल को फ्लैश कर सकते हैं यहाँ पे। उसका तरीका सिर्फ और सिर्फ यही है कि सबसे पहले आपको मॉडल सेलेक्ट करना है। अब मॉडल सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको मॉडल नंबर सेलेक्ट कर लेना है। ये देखिए यहाँ अगर आपका मॉडल नहीं दिखाता है तो आपको यूएफआई के फोल्डर्स के अंदर जाके वहाँ पे, तो आपको यूएफआई में जो है अंदर जाना है, फोल्डर्स के अंदर जाना है, वहाँ पे आपको ब्रांड के अंदर जाना है, ब्रांड के अंदर आपको जो है मॉडल्स में वहाँ पे सेलेक्ट करना है, या फिर मॉडल के अंदर आपको फोल्डर बना देना है उस नाम से और उसके अंदर ही आपको फाइल्स को रख देना है। जब भी फाइल आप वहाँ रख देंगे उसके बाद आपको रीओपन करना है टूल को, एंड्रॉयड टूल को, यूएफआई एंड्रॉयड टूल को। उसके बाद आपको वॉल्यूम अप और डाउन प्रेस करके जो है केबल को इन करना है, आइडेंटिफाई करके। आइडेंटिफाई करके जैसे ही आप वॉल्यूम डाउन अप और वॉल्यूम अप और डाउन को जो है प्लग प्रेस करके जो है केबल को इन करेंगे, आपका फ़ोन जो है सक्सेसफुली कनेक्टेड हो जाएगा यूएफआई एंड्रॉयड टूल के थ्रू आपके पीसी से। आप देखिए जैसा कि यहाँ पे हो रहा है, ये देखिए हमारा देखिए हमारा फ़ोन जो है सक्सेसफुली कनेक्टेड हो चुका है और पोर्ट वगैरह प्रॉपर बना रहा है। अब यहाँ पे ना ये हमारा फ़ोन जो है डिस्कनेक्ट नहीं होगा जब तक हम इसे डिस्कनेक्ट नहीं करते। देखिए ये यहाँ पे आपको ये फोल्डर है हमारा, ये देखिए हमने क्लिक किया यहाँ पे, देखिए हमारा फोल्डर ओपन हो गया और ये हमारी फाइल्स हैं। दोस्तों फोल्डर ओपन होने के बाद जो हमारे फोल्डर में जो फाइल्स हैं सिर्फ और सिर्फ दो फाइल्स हैं, जो कि मेनली हमारी स्कैटर फाइल है एक, यानी कि जो हमारे फ़ोन की स्कैटर फाइल के रूप में पूरी फाइल है, full file, full firmware, flash flash firmware जो हमने ओएफई फाइल से जो है एक्सट्रैक्ट की हुई है। और दूसरी जो है एक हमारा रियलमी थ्री आई का बत्तीस जी बी का फ़ोन था, उसका फुल डंप है हमारे पास। देखिए सेवन पॉइंट कुछ जी बी दिखा रहा है और यहाँ पे उसका सिक्योरिटी बैकअप भी है हमारे पास। तो आपको सिक्योरिटी बैकअप में फुल सिक्योरिटी बैकअप को राइट नहीं करना है, ये हमारा कंप्लीट सिक्योरिटी बैकअप है हमारे इस फ़ोन का, जिससे कि हमारी फ्लैशिंग के बाद कोई भी एरर नहीं आएगा। लेकिन आपका किसी अदर सेट में अगर आया है तो आपको ओप्पो कस्टम की जो सिक्योरिटी बैकअप फाइल है सेम मॉडल की किसी भी सेट की, आप उसे यहाँ पे राइट कर दें। तो आप, मैं इसे राइट करता हूँ। देखिए ओनली वन फाइल को ही यहाँ पे आपको राइट करना है, ओप्पो कस्टम की फाइल, ओप्पो कस्टम इमेज, और इसे हमें राइट कर देना है। ये देखिए हमारी राइटिंग जो है वन सेकंड के अंदर जो है कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि ये कुछ केबी की फाइल्स है। और जैसे मैंने स्टार्ट किया उसके कुछ सेकंड्स में, थ्री कुछ सेकंड इसमें दिखा रहा है आपको, जिसमें ये कंप्लीट हो गया, फ्लैशिंग कंप्लीट हो गया। अब हम अपने फ़ोन को जो है बाहर निकालेंगे और ऑन करके देखेंगे। चलिए दोस्तों सेट को ऑन करते हैं हम और ऑन करके देखते हैं कि हमारा फ़ोन जो है कोई प्रॉब्लम कर रहा है या नहीं। देखिए हमारे फ़ोन के अंदर जो भी एरर आ रहा था वो एरर कंप्लीट हो चुका है। यानी कि अगर आपका ओप्पो या रियलमी का कोई भी मॉडल है और इनकम्प्लीट डाउनलोड शो कर रहा है, जब भी आपने आफ्टर फ्लैशिंग के बाद ऐसी कोई समस्या आती है, यानी कि जब भी आप ऑफलाइन फ्लैशिंग करते हैं किसी भी डोंगल या टूल के थ्रू और उसमें ऐसा एरर आ जाता है, तो आपको कुछ इस तरह से उसे रिपेयर करना है। आपको जो भी सेम मॉडल का कोई भी फुल डंप का सिक्योरिटी चाहिए, यानी सिक्योरिटी के अंदर से सिर्फ और सिर्फ आपको ओप्पो कस्टम की फ़ाइल चाहिए, उस ओप्पो कस्टम की फ़ाइल के थ्रू ही आपकी ये समस्या जो है सॉल्व हो सकती है, फिक्स हो सकती है। उसे राइट करने के बाद आपकी दिक्कत जो है सॉल्व हो जाएगी। और मैंने जो भी ओप्पो कस्टम की फ़ाइल यहाँ पे डाली हुई है इस सेट पे, वो बत्तीस जी बी की है, यानी बत्तीस जी बी सेट का जो हमारा फ़ोन था जिसका डंप था वो, वो बत्तीस जी बी फ़ोन का था और ये हमारा चौंसठ जी बी है। देखिए चार जी बी रैम शो कर रहा है यहाँ पे। और आगे हम आपको दिखाते हैं इसका स्टोरेज भी।
ये देखिए दोस्तों, हमारा जो फ़ोन है ये चौंसठ जी बी का है और इस पर जो हमने ओप्पो कस्टम की फ़ाइल राइट की हुई वो बत्तीस जी बी फ़ोन से जो हमने रीड की हुई थी और उससे ही हमने यहाँ पे राइट किया है। इसका मतलब ये हमारा चौंसठ जी बी, बत्तीस जी बी, सोलह जी बी कोई भी मॉडल हो, बस सेम मॉडल होना चाहिए, उसकी रीड की हुई जो है सिक्योरिटी हमारे पास होनी चाहिए, जिसमें से हमें ओप्पो कस्टम की फ़ाइल को ही सिर्फ और सिर्फ राइट करना है। और सिक्योरिटी भी हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं हमारे फ़ोन की है या नहीं है। देखिए हमने जो सिक्योरिटी ली थी वो अभी भी है यहाँ पे और कोई समस्या नहीं है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी।